Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका WhatsApp app open nahi ho raha hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो अगर आपका व्हाट्सएप ऐप आपके मोबाइल में ओपन नहीं हो रहा है और आप उसको ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। चलिए मैं आपको तीन चार ट्रबल शूट बताऊंगा, उसको आपको फॉलो करना है, फिर आपका ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसको हम ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहला काम क्या करना है, आपको अपने मोबाइल का इंटरनेट कनेक्शन आपको चेक कर लेना है। एक बार आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए सही से, हो सकता है इसकी वजह से भी आपका व्हाट्सएप ऐप ना खुल रहा हो। और एक काम आप और कीजिएगा, आपको अपने मोबाइल में फ़्लाइट मोड को एक बार इनेबल कर देना है, एरोप्लेन मोड या फिर फ़्लाइट मोड। इसके थोड़ी देर बाद आपको इसको बंद कर देना है। फिर जब आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करेंगे तो आपका व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं ओपन होता है तो आगे आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो अब आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का। हो सकता है आपके मोबाइल में app manager, app management, app list या फिर ऐप सेटिंग करके कोई ऑप्शन हो। तो कुल मिला जुला कर ऐप्स का जो भी आपको ऑप्शन मिलेगा उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। फिर यहाँ पर आपके मोबाइल के सारे ऐप आ जाएंगे, या फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज ऐप्स का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपके मोबाइल के सारे ऐप्स आ जाएंगे। अब इसमें से आपको अपने व्हाट्सएप को ढूंढ लेना है। व्हाट्सएप ऐप कहाँ पर है आप ढूंढ लीजिए। अगर आपका व्हाट्सएप ऐप नहीं मिल रहा है तो ऊपर आपको सर्च बार मिलता है, यहाँ पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है व्हाट्सएप। अब यहाँ पर आपको व्हाट्सएप आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपके व्हाट्सएप का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। ऐप इन्फो में आने के बाद यहाँ पर आपको करना है क्लियर डेटा। यहाँ पर देखिए नीचे आपको क्लियर डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर यहाँ आपको ऊपर या नीचे कहीं ना कहीं स्टोरेज का एक ऑप्शन ज़रूर मिलेगा, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्लियर डेटा, इस पर क्लिक कीजिए। और यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, आपको क्लियर ऑल डेटा नहीं करना है, आपको केवल क्लियर कैसे करना है। ओके, क्लियर ऑल डेटा मत कीजिएगा, क्लियर कैसे करके ओके कर दीजिए। इसके बाद यहाँ से आप बाहर आइए। अब यही ऐप इन्फो में ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का, आपको यहाँ फोर्स स्टॉप पर क्लिक करना है और इसको ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिस्ट्रिक्ट डाटा यूज़, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा wifi, mobile data, SIM one, SIM two, जितने भी ऑप्शन यहाँ पर आएंगे सबको आप टिक कर दीजिएगा, ये ज़रूरी है। रिस्ट्रिक्ट डाटा यूज़ में जब आप इसको ऐसे अनटिक कर देते हैं तो जब आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करते हैं तो वहाँ पर इंटरनेट काम नहीं करता है, तो इस वजह से इसको टिक करके रखना है ताकि आपका जो वाईफाई है या मोबाइल डेटा वो आपके व्हाट्सएप में काम करे, तो इसको आप ज़रूर टिक कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ से आपको बाहर आ जाना है।
आप सेटिंग से बाहर आ जाइए। इसको आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। आपको अपने व्हाट्सएप पर कुछ सेकंड के लिए दबा कर रखना है, फिर यहाँ पर आपको ऐप इन्फो दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप डायरेक्टली आ जाएंगे। तो मैंने आपको दोनों रास्ते बता दिए हैं। अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, एक बार अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर दीजिए या फिर इसको रीस्टार्ट कर दीजिए। इसके बाद जब आप अपने मोबाइल में अपने व्हाट्सएप ऐप को ओपन करेंगे तो आपका जो व्हाट्सएप ऐप है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।